दुश्मन के पांव धोकर सौ साल जीने से ये लाख दर्जे अच्छा है कि आदमी अभिमान का एक क्षण जिए और उसके बाद हमेशा के लिए आंखें बंद कर ले।
एक ऐसे अभिनेता जो अपनी बुलंद आवाज और दमदार डायलॉग डिलीवरी से लोगों को अपना कायल बना देते थे।
अपने बादशाह से जाकर कहो कि आज तक उसने हिंदुस्तान की तलवारें देखी हैं, अब वो हिंदुस्तान के तलवार बाज देखेगा।
वो जितने अच्छे अभिनेता थे उतने ही दिग्गज निर्माता निर्देशक भी थे और इन्होंने बॉलीवुड को एक से बढ़कर एक फिल्में और उम्दा कलाकार दिए।
अपने सुहाग के उजड़ जाने के बदला दुनिया की तमाम औरतों के सुहागों को उजाड़ कर ले लो, पर मलका मुअज्जमा के सुहाग को मत उजाड़ फेंकना कहीं।
ये हिंदी सिनेमा में लौह पुरुष के नाम से मशहूर हो गए थे और इनके डायलॉग सुनने नेत्रहीन भी सिनेमा थिएटर जाया करते थे।
पूरू ने दूसरों का सिर अपने सामने झुकाना सीखा है, अपना सिर दूसरों के सामने झुकाना नहीं सीखा।
लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस जाने माने एक्टर ने दर्जनों सुपरहिट फिल्मों के अपने 50 साल के करियर में खुद के ऊपर कभी भी कोई रोमांटिक गाना नहीं फिल्माने दिया?
जिसे पाला था खून दिल से ज़ारो नातवां होकर, खबर क्या थी वही देगी दगा एक दिन जवां होकर।
क्या आप मान सकते हैं कि मुगले आजम फिल्म के निर्माण के दौरान के आसिफ को हटाकर इन्हें निर्देशक बना दिया गया था?
अगर इस समय हमने मिलकर उसका मुकाबला नहीं किया तो हमारी संतान हमें कायर कहेगी और हमारे देश पर विदेशी राजा राज करेगा।
और क्या आप यकीन कर सकते हैं कि जिन्हें भारतीय और खासकर हिंदू संस्कृति और राजाओं के चरित्रों को गरिमा प्रदान कर जीवंत करने के लिए जाना जाता है, वो ना तो हिंदू थे और ना ही भारतीय मूल के थे।
मैं तुम्हारा पुजारी नहीं, झांसी के तख्त का पुजारी हूं और एक रोज इस तख्त की सेवा के लिए जरूर हाजिर हो जाऊंगा।
तो आखिर कौन थे ये कलाकार जिन्होंने भारतीय ना होते हुए भी इस मिट्टी का कर्ज अदा किया और हिंदुस्तान के गर्व को बढ़ाने के लिए उसी तरह की पटकथा पर दर्जनों फिल्में बनाई? बताएंगे और भी बहुत कुछ, आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shweta Jaya और आप देख रहे हैं फिल्मी बातें। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसे उम्दा कलाकार की जिन्होंने भारतीय सिनेमा जगत और थिएटर पर अपना सर्वस्व न्योछावर कर दिया। इसके बावजूद इन्हें फिल्म इतिहास में जितनी जगह मिलनी चाहिए थी वो नसीब नहीं हुई। ये शख्स थे बीते दौर के महान फिल्मकार और भारतीय फिल्म इंडस्ट्री के पहले शोमैन के तौर पर मशहूर निर्माता, निर्देशक और अभिनेता Sohrab Modi.
चांद में दाग होने पर भी चांद को कोई बदसूरत नहीं कहता बलराम, गरीबी कोई पाप नहीं है।
ये वो फिल्मकार थे जिन्होंने सही मायने में भारतीय सिनेमा की शुरुआत होते देखा,
शीश महल जिसे दूध से नहलाता था, आज उसे खून से नहलाऊंगा। दुनिया को यह मानना ही पड़ेगा।
जिसने अपने योगदान से भारतीय हिंदी सिनेमा को स्वर्णिम युग दिया, जिसके धैर्य और लगन ने हिंदी सिनेमा जगत में नया मापदंड स्थापित किया।
इंसाफ की चक्की में अगर ठीकरे दले जा सकते हैं तो पहाड़ भी दले जा सकते हैं। इंसाफ की दहकी हुई भट्टी में मोम ही नहीं, लोहा भी पिघल।
ये वो स्तंभ बने जिसके बगैर भारतीय हिंदी सिनेमा का इतिहास अधूरा माना जाएगा। इस महान फिल्मकार की जिंदगी शुरू हुई थी पिछली सदी में। साल 1897 में 2 नवंबर की तारीख थी। बंबई की एक समृद्ध पारसी फैमिली में एक बच्चे का जन्म हुआ। परिवार ने प्यार से नाम रखा सोहराब। इसने आगे चलकर हिंदी सिनेमा में न केवल बेशुमार कला प्रतिभाएं दी, बल्कि भारतीय समाज और चरित्र को गढ़ने में भी महत्वपूर्ण योगदान दिया। इनके पिता उत्तर प्रदेश में रामपुर नवाब के यहाँ अधीक्षक थे और अक्सर काम के सिलसिले में देश के बाहर जाया करते थे। ये 11 भाई बहनों में सबसे छोटे थे। इनकी माँ मूल रूप से रामपुर की ही थीं। जब सोहराब करीब 3 साल के थे तभी इनकी माँ का एक बीमारी में देहांत हो गया था। लिहाजा इनका बचपन इनके मामा के पास रामपुर में बीता। यहीं Sohrab Modi की प्रारंभिक शिक्षा हुई और यहीं इन्होंने फर्राटेदार हिंदी और उर्दू बोलना सीख लिया। Sohrab Modi की पढ़ाई रामपुर के गवर्नमेंट बॉयज कॉलेज में हुई थी। बचपन से ही इन्हें कला से बहुत लगाव था। इनके बड़े भाई थिएटर से जुड़े थे, इसलिए बचपन से ही इनका रुझान रंगमंच की ओर होने लगा। स्कूल में जब भी कोई ड्रामा होता तो ये उसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते थे। सोहराब के बड़े भाई रुस्तम ने एक चलता फिरता सिनेमा शुरू किया था और वो दूर दराज के इलाकों में गांव-गांव, शहर-शहर जाकर सिनेमा दिखाया करते थे। मोदी साहब ने भी अपने भाई के साथ इसी में हाथ बटाना शुरू किया। महज 16 साल की उम्र में ये ग्वालियर के टाउन हॉल में फिल्में दिखाते थे, जिसमें दोनों भाई ग्वालियर से लेकर पुणे तक जाते थे। इसी बीच प्रथम विश्व युद्ध के दौरान ये देवलाली में ठहर गए। साल 1923 में रुस्तम ने आर्य सुबोध थिएट्रिकल नामक ड्रामा कंपनी की स्थापना की, जहां पर सोहराब छोटे-मोटे रोल करने लगे। आर्य सुबोध थिएट्रिकल कंपनी में काम करने के दौरान ही इन्होंने एक्टिंग की प्रारंभिक शिक्षा ले ली, लेकिन कुछ ही समय में ये नाटकों में प्रमुख भूमिका निभाने लगे। यहीं पर सोहराब ने संवाद को गंभीर और सीधी आवाज में बोलने की कला सीखी, जो बाद में इनकी विशेषता बन गई।
आज फैसला नहीं हो सकेगा आज दो बराबर की ताकतें उलझ गई हैं। आज इंसाफ की जंजीर में कठिन गुत्थी पड़ गई है।
Sohrab Modi ने साल 1924 में कुछ मूक फिल्मों में साथ ही पारसी रंगमंच से बतौर अभिनेता के रूप में शुरुआत की। हैमलेट और द सोल ऑफ डॉटर इनके लोकप्रिय नाटक थे, जिसमें इन्होंने शेक्सपियर की भूमिका निभाई। अभिनेता के रूप में धीरे-धीरे मोदी साहब खूब मशहूर होते गए। 1934 आते आते Sohrab Modi और इनका परिवार बंबई चला गया। यहाँ इन्होंने परेल के न्यू हाई स्कूल से मैट्रिक पास की। सोहराब साहब का फिल्मों में आने का किस्सा भी बड़ा दिलचस्प है। जब Sohrab Modi की पढ़ाई पूरी हो गई तब इन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि इन्हें किस क्षेत्र में अपना करियर बनाना चाहिए। लिहाजा ये अपने प्रिंसिपल के पास गए और पूछने लगे कि भविष्य में क्या काम करें। इनके प्रिंसिपल ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम्हारी आवाज सुनकर तो यही लगता है कि तुम्हें या तो नेता बनना चाहिए या अभिनेता। प्रिंसिपल की बात इनके दिमाग में इस तरह घर कर गई कि ये फिल्मों की ओर रुख कर गए। Sohrab Modi ने बंबई में अपने भाई के साथ स्टेज फिल्म कंपनी की स्थापना की। इस कंपनी की पहली फिल्म साल 1935 में बनी खून का खून। इस फिल्म में नसीम बानो पहली बार पर्दे पर नजर आईं। फिल्म में खुद Sohrab Modi ने हैमलेट की भूमिका निभाई, जबकि नसीम ने ओफीलिया का किरदार अदा किया। हालांकि ये फिल्म चली नहीं, लेकिन बताया जाता है कि शेक्सपियर को भारत की फिल्मों में लाने का श्रेय Sohrab Modi को ही जाता है। साल 1936 में Sohrab Modi ने स्टेज फिल्म कंपनी का नाम बदलकर मिनर्वा मूवी टोन रख दिया, जिसका प्रतीक चिन्ह शेर था। अपने इस बैनर तले इनकी पहली फिल्म सैद हवस बनी। 1937 में इन्होंने फिल्म आत्म तरंग बनाई, जो ब्रह्मचर्य पर आधारित थी। दरअसल Sohrab Modi रामकृष्ण मिशन से जुड़े थे और ये फिल्म मिशन की फिलॉसफी से प्रभावित थी। इसके बाद इन्होंने सामाजिक समस्याओं पर भी कुछ यादगार फिल्में बनाई और मिनर्वा मूवी टोन के बैनर तले तकरीबन 28 से ज्यादा फिल्मों का निर्माण किया। साल 1938 में शराब की बुराई पर फिल्म मीठा जहर बनाई, जो उस साल की सबसे बड़ी हिट फिल्म रही। इसके बाद से Sohrab Modi ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। उसी साल तलाक की समस्या पर आई डाइवोर्स इनकी बेस्ट फिल्म मानी गई, जिसने औरतों को अपने हक के लिए लड़ना सिखाया। साल 1939 में बनी पुकार, जो फिल्म मुगल बादशाह जहांगीर की न्यायिक व्यवस्था के बारे में थी। फिल्म जबरदस्त हिट हुई। फिल्म के हीरो थे चंद्रमोहन और हीरोइन थी नसीम बानो। ये फिल्म सोहराब साहब के जीवन में मील का पत्थर साबित हुई और ये शोहरत की बुलंदियों पर जा पहुंचे।
जिसके बाप दादों ने अपना लहू बहाकर हुकूमत की खेती सींची है। ये उसकी जिंदगी का सवाल है जिसके बाप दादों की लाशों पर हुकूमत की नींव रखी गई है।
Sohrab Modi का नाम उस दौर के सफल निर्माता निर्देशकों में शुमार हो गया। इन्होंने साल 1940 में भरोसा बनाई और साल 1941 में सिकंदर का निर्माण किया। सिकंदर की यादगार भूमिका में पृथ्वीराज कपूर और सम्राट पोरस के रोल में खुद Sohrab Modi के अभिनय को लोगों ने बरसों याद रखा।
हम ऐसे आदमी की इज्जत करते हैं जो लड़ना जानते हैं, मगर हम ऐसे आदमी की पूजा करते हैं जो मरना जानते हैं।
साल 1942 में फिर मिलेंगे और साल 1943 में आई पृथ्वी वल्लभ।
मैं और पांव धोऊं, और वो भी उस कार के कि जिसके हाथ मेरे पांव धो धोकर जीवन भर के लिए गीले हो चुके हैं।
1945 में एक दिन का सुल्तान और साल 1950 में आई शीश महल जैसी फिल्मों ने धूम मचा दी। सोहराब साहब ने उस दौर में चित्तौड़ की रानी पद्मिनी के जीवन पर फिल्म बनाने के बारे में सोचा। हालांकि बाद में उन्हें लगा कि कहानी विवादों के घेरे में है तो इन्होंने ये फिल्म बनाने की कोशिश छोड़ दी। लेकिन देश को गौरवान्वित करने वाली ऐतिहासिक कथाओं पर इन्होंने फिल्में बनाना जारी रखा। साल 1953 में आई ऐतिहासिक फिल्म झांसी की रानी, इसमें झांसी की रानी की भूमिका में इनकी पत्नी मेहताब थीं। वहीं Sohrab Modi राजगुरु बने थे।
मैं तुम्हारा पुजारी नहीं, झांसी के तख्त का पुजारी हूं और एक रोज इस तख्त की सेवा के लिए जरूर हाजिर हो जाऊंगा।
शुरुआत में ये एक ब्लैक एंड व्हाइट फिल्म थी, लेकिन जब इन्होंने देखा कि इनका सेट बहुत भव्य और खूबसूरत है तो सोचा कि क्यों ना इसे टेक्निकलर में बनाया जाए और इस तरह झांसी की रानी भारत की पहली टेक्निकलर फिल्म साबित हुई। इसके लिए ये हॉलीवुड से टेक्नीशियन और साजो सामान लेकर आए थे। इस फिल्म को इन्होंने बड़ी लगन से बनाया, लेकिन ये फिल्म फ्लॉप रही। हालांकि मेहताब और मोदी साहब के अभिनय को दर्शकों ने खूब सराहा।
चींटी अगर हाथी को ललकारे तो तुम उसे क्या कहोगी रानी?
मैं उनकी हिम्मत की तारीफ करूंगी।
झांसी की रानी की विफलता के बाद ये निराश हो गए। इससे उबरने के लिए साल 1954 में इन्होंने मिर्जा गालिब बनाई। ये फिल्म मुगल दरबार के मशहूर शायर गालिब की जीवनी पर बनाई गई थी। फिल्म व्यावसायिक तौर पर खूब सफल रही। इतना ही नहीं, ये फिल्म राष्ट्रपति के स्वर्ण पदक से भी नवाजी गई।
मेरी वहशत तेरी शोहरत ही सही।
Sohrab Modi ने करीब तीन दशक तक बॉलीवुड पर राज किया। इनकी साल 1955 में रिलीज फिल्म कुंदन, 1956 में आई राजहठ और 1957 में आई नौशेरवाए दिल आदि फिल्में काफी सफल रहीं। कहते हैं जब के आसिफ मुगले आजम बनाने में देरी कर रहे थे तो फिल्म में पैसा लगाने वाली कंपनी शापूरजी ग्रुप के मुखिया ने Sohrab Modi को इसके निर्देशन की जिम्मेदारी सौंपने की खूब कोशिश की, लेकिन सोहराब साहब ने किसी दूसरे निर्देशक का हक छीनना गलत माना और जिम्मेदारी लेने से इनकार कर दिया।
साठ के दशक में इन्होंने सिर्फ दो फिल्मों का निर्देशन किया और दूसरे बैनर की तीन फिल्मों में भी अभिनय किया। इनके निर्देशन में साल 1960 में आई मेरा घर मेरे बच्चे और साल 1969 में रिलीज सबसे बड़ा बलवान जैसी फिल्मों ने उम्दा प्रदर्शन किया। मोदी साहब इस दौर की फिल्मों में चरित्र अभिनेता की भूमिका में आ गए। इनके रोल बेशक छोटे होते थे, लेकिन अपने सशक्त अभिनय से ये उसमें जान फूंक देते थे। बाद के वर्षों में इन्होंने शैली फिल्म्स के लिए मीना कुमारी की अमर कहानी बनाई, जो साल 1981 में रिलीज हुई। Sohrab Modi साहब की निजी जिंदगी की तरफ रुख करें तो रियल लाइफ की तरह ही इनकी रियल लाइफ भी उतार चढ़ाव से भरी रही। साल 1946 में इनकी शादी हुई मेहताब इब्राहिम से, जो उस जमाने की मशहूर अभिनेत्री थीं। ये गुजरात के सूरत के पास सचिन के नवाब की बेटी थीं। बताया जाता है सोहराब का परिवार इन्हें बहू के रूप में स्वीकारने को तैयार नहीं था। वजह ये थी कि ये मेहताब की दूसरी शादी थी। इनकी पहली शादी से इनका एक बेटा स्माइल था। मोदी साहब और मेहताब की मुलाकात 1944 में आई परख फिल्म के दौरान हुई थी, जिसका ये निर्देशन कर रहे थे। धीरे धीरे ये मुलाकात दोस्ती में तब्दील हुई थी और दोस्ती प्यार में, जिसके बाद दोनों ने शादी करने का फैसला लिया था। हालांकि सोहराब से शादी करने से पहले मेहताब ने एक शर्त रखी थी। शर्त ये थी कि शादी के बाद भी उनका बेटा इस्माइल इनके साथ रहेगा, जिससे मोदी को कोई ऐतराज नहीं था। उनके परिवार वालों ने शादी की मंजूरी नहीं दी, इसलिए कई साल इन्हें अलग रहना पड़ा। साल 1950 में Sohrab Modi के परिवार ने उनकी शादी को स्वीकार कर लिया। कुछ दिनों के बाद इस शादी से मेहताब इब्राहिम को एक और बेटा हुआ, जिसका नाम मेहेली रखा गया। Sohrab Modi ने बहुत से हुनरमंद लोगों को मौके दिए। इन्होंने अपने जमाने के सभी दिग्गज कलाकारों के साथ काम किया। Sohrab Modi की खासियत रही कि इन्होंने सामाजिक, धार्मिक और ऐतिहासिक हर तरह की फिल्में बनाई और अपने पांच दशकीय फिल्मी जीवन में कुल 38 फिल्मों का निर्माण किया। इन्होंने 27 फिल्मों का निर्देशन किया और 31 फिल्मों में अभिनय किया।
यक ब यक ये खामोशी कैसी छा गई? क्या इंसाफ का तूफान ठंडा हो गया? रोमन अदालत के दरवाजे बंद हो गए?
बाद के सालों में बतौर अभिनेता इनकी कुछ फिल्में याद की जाती हैं, जिनमें साल 1971 की फिल्म एक नारी एक ब्रह्मचारी है। साल 1979 की फिल्म घर की लाज में भी अहम भूमिका निभाई। वहीं साल 1983 में आई रजिया सुल्तान एक ऐतिहासिक फिल्म थी। इस फिल्म में रजिया सुल्तान की भूमिका में हेमा मालिनी थी। फिल्म के हीरो धर्मेंद्र थे। वहीं वजीर आजम की भूमिका खुद Sohrab Modi ने निभाई थी।
लेकिन ये भी एक आश्चर्य रहा कि इतनी फिल्मों में काम करने के बावजूद इन्होंने कभी फिल्मों में कोई गाना नहीं गाया, यानी किसी गाने पर अभिनय नहीं किया। इकतीस फिल्मों में अभिनय के दौरान सोहराब साहब के जीवन से जुड़ा एक किस्सा मशहूर है। दरअसल शीश महल Sohrab Modi की सबसे अच्छी फिल्मों में से एक थी। इस फिल्म को सुनने के लिए कुछ नेत्रहीन लोग भी आए थे, क्योंकि उनके संवाद बहुत अच्छे होते थे। हिंदी सिनेमा में Sohrab Modi लौह पुरुष के नाम से मशहूर थे। इनकी आवाज बेहद बोल्ड थी। इनकी हिंदी और उर्दू बोलने की शैली से दर्शक श्रोता भौचक रह जाते थे। यह सिनेमा के इतिहास में पहली बार था कि किसी व्यक्ति के संवाद को सुनकर लोगों की आंखों में आंसू भी आ जाते थे।
आज शाह आदिल का इंसाफ भी मजलूमों का सरपरस्त होने के बदले जालिमों का तरफदार हो गया। यहूदी!
जब इन्होंने पाया कि इनके कुछ दर्शक नेत्रहीन भी हैं, तो मोदी साहब ने एक से पूछा, आपने बिना कुछ देखे फिल्म का आनंद कैसे लिया? तो उस नेत्रहीन दर्शक ने जवाब दिया, अपने दिल से फिल्म देखता हूँ और संवादों को सुनता हूँ और महसूस करता हूँ, जिससे आवाज के जरिए मेरे दिमाग में सारी कल्पनाएं आ जाती हैं। मुझे फिल्म समझने में मदद मिलती है। सबसे रोचक तथ्य तो ये था कि सोहराब साहब ने फिल्म देखने आए इन नेत्रहीनों को उनके टिकट के पैसे वापस लौटाने का आदेश दे दिया। अपने समय के मशहूर पटकथा संवाद लेखक अली रजा ने एक बार साफ तौर पर कहा था कि फिल्म इंडस्ट्री ने Sohrab Modi के साथ न्याय नहीं किया, इन्हें फिल्म इतिहास में जितनी जगह मिलनी चाहिए थी उतनी नहीं मिली।
ठाकुर जसपाल सिंह के खानदान की इज्जत की कीमत ये चीथड़ा है जिसे तुम ओढ़ कर आई हो। वो किसका मोटर था जिसे आधी रात के वक्त एक शरीफ के दरवाजे,
बातचीत में अमूमन हर पुराने फिल्मकार मानते हैं कि अगर कभी ईमानदारी से भारतीय फिल्म का इतिहास लिखा जाएगा तो उसमें एक पूरा अध्याय Sohrab Modi के नाम होगा।
जिसके बाप दादों ने अपना लहू बहाकर हुकूमत की खेती सींची है? ये उसकी जिंदगी का सवाल है जिसके बाप दादों की लाशों पर हुकूमत की नींव रखी गई है।
Sohrab Modi ने अपना संपूर्ण जीवन फिल्म जगत को दे दिया। फिल्मों की दुनिया में किए गए इनके ऐतिहासिक कार्यों के लिए साल 1980 में इन्हें दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। भारत में कई ऐतिहासिक फिल्मों को जो प्रतिष्ठा दिलाई उसका श्रेय Sohrab Modi को ही जाता है।
कि इस सीने से बाहर आने के लिए इतनी चिंगारियां तड़प रही हैं जो सारे रोम को जलाकर सियाह और खाक कर देने के लिए काफी है।
Sohrab Modi साहब को आगे चलकर बोन मैरो कैंसर हो गया। 1983 में इन्होंने अपनी आखिरी फिल्म गुरु दक्षिणा का मुहूर्त निकाला, लेकिन 1984 में डॉक्टरों ने बताया कि इनका कैंसर लास्ट स्टेज पर है। 80 साल तक आते आते इन्हें चलने फिरने में भी छड़ी का सहारा लेना पड़ गया। इनके दोनों बेटे विदेश में थे। हालांकि सोहराब साहब की पत्नी इनका इलाज करवाना चाहती थी, लेकिन डॉक्टरों ने सुझाया कि जितने दिन भी बाकी हैं इन्हें शांति से गुजारने दिया जाए।
28 जनवरी 1984 को 80 साल की उम्र में Sohrab Modi का निधन हो गया। भारतीय हिंदी सिनेमा ने Sohrab Modi के समय अपना स्वर्णिम युग देखा। कई बार कलाकार अपने असफल होने पर हार जाते हैं, लेकिन Sohrab Modi ने प्रयास करना नहीं छोड़ा। अपनी अथक मेहनत से इन्होंने उस दौर में सफलता हासिल की जब ज्यादातर लोगों को फिल्म निर्माण या अभिनय के बारे में कोई जानकारी भी नहीं थी। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। अगर आपके पास Sohrab Modi के बारे में कोई और जानकारी हो तो वो भी लिखकर बताना मत भूलिएगा। अब दीजिए अपने दोस्त और होस्ट Shweta Jaya को इजाजत। नमस्कार।